हेलो दोस्तों, मैं श्री अपने चैनल Shri D Foods में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आप सभी लोग अपने बच्चों को चुकंदर, पालक जब भी खिलाना चाहते हैं तो नहीं खाते हैं। वो अक्सर करके क्या कहते हैं कि हमको ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती, इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता। वो इसलिए क्योंकि हम उन्हें डायरेक्टली सिर्फ सब्जी बनाकर खिलाते हैं या फिर जूस बनाकर पिलाते हैं। तो अब आपको क्या करना है, उसकी सब्जी बना लेनी है या फिर उसका जूस निकाल लेना है। तो चुकंदर का हमने जूस निकाल लिया, थोड़ा सा नमक डाल के रख लिया। और ये हमारी रात की बची हुई सरसों की सब्जी है, इसे हमने थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा नमक डालकर पीस लिया है। अब उसके बाद से हम एक बाउल लेंगे, उस बाउल में डाल देंगे गेहूं का आटा। गेहूं का आटा आप जितना आपके यहाँ लोग खाते हो उस हिसाब से आप इसको बनाकर रेडी करें। तो मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा डाला है। थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी अजवाइन, क्योंकि मैंने बताया कि जो मैंने जूस निकाला है उसमें मैंने पहले से ही नमक ऐड कर रखा है। तो सबसे पहले जो चुकंदर का जूस मैंने निकाल रखा है उससे मैं इस आटे को मार कर रेडी कर लूँगी। तो आटा हमारा अच्छे से गूँथ गया है। अब इस आटे को हम रख लेंगे किनारे और अब इसी बर्तन में हम फिर से दो कटोरी गेहूं का आटा डाल देंगे और उसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे अजवाइन। तो जो हमने हरी पत्तियों का जो बैटर बनाकर रेडी किया है उससे हम इस आटे को मार लेंगे। आपके पास रात की बची हुई जो भी सब्जियां हो हरी पत्ते वाली, आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेरे सरसों का साग था तो उसमें मैंने थोड़ा सा धनिया का पत्ता और लहसुन डालकर इसे रेडी कर लिया। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखिएगा। अक्सर करके जब हम पालक वगैरह की सब्जियां बनाते हैं तो बच जाता है, तो उसका आप इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब उसके बाद से हम अजवाइन और नमक डालकर पानी से एक आटा और मार लेंगे। तो इस आटे को हम मार कर रेडी कर लेंगे। जैसे हम साधारण आटा मारते हैं अक्सर करके पराठे के लिए ना, बिल्कुल वैसे ही हमें इस आटे को मार कर रेडी कर लेना है। अगर आपको पूड़ी वगैरह बनानी है तो आप इस आटे का डो टाइट मार कर रेडी करिए। तो ये देखिए, ये भी आटा हमने अच्छे से लगा लिया है। अब तीनों आटे हमारे तैयार हो गए हैं। अब इसके बाद से हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा आटे का पार्ट ले लेंगे और एक एक बॉल बनाकर रेडी कर लेंगे। हमको अलग-अलग तीनों अलग-अलग लेना है और तीनों का अलग-अलग बड़ा-बड़ा रोटी बनाकर रेडी करना है। जैसे बड़ी-बड़ी जो रोटियां होती है ना, उस तरीके से हमको बनाकर रेडी करनी है। जैसे तंदूरी रोटी होती है उस तरीके से हमको बेल कर तैयार करना है। तो स्लैब पर हम डाल लेंगे थोड़ा सा सूखा आटा। तो सबसे पहले जो ये ग्रीन वाला जो आटा है इसकी रोटी हम बनाकर रेडी करेंगे। तो इस तरीके से हमको बड़ी-बड़ी रोटियां बेलन को घुमा घुमा कर तैयार करनी है। उसके बाद से हम दूसरा आटा ले लेंगे और दूसरे आटे की भी रोटियां बना लेंगे। इसी तरह से हम तीनों आटों की रोटियां बनाकर रेडी करनी है। बड़ी-बड़ी रोटियां होनी चाहिए, देख सकते हो आप आकार कैसा है। तो ये तीनों रोटियां हम बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये तीनों रोटियां देखिए हमने बनाकर रेडी कर लिया है। अब एक रोटी पर हम थोड़ा सा लगा लेंगे।
तेल, आप कोई भी इस पर तेल लगा सकते हैं। हमने रिफाइंड ऑयल का प्रयोग किया है, आप कोई भी ऑयल इस पर लगा सकते हैं। आप देसी घी या फिर ऑयली ऑयल का भी प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद से दूसरी रोटी पर भी इस तरह से ऑयल लगाना है और ये तीसरी रोटी इस तरह से रख देनी है। उसके बाद से इसका आपको रोल बनाकर रेडी करना है। इस तरीके से आपको रोल बना देना है और रोल बनाने के बाद से तीनों को अच्छे से इस तरह से घुमा घुमा के आपको सेट कर देना है ताकि ये बाहर ना निकले। उसके बाद से आपको इसको कट कर लेना है। कट करते समय दोनों किनारे आपको अलग कर देने हैं और उसके बाद से इस तरीके से आपको इसको कट कर कर रेडी करना है। ये देखिए इस तरीके से आपको कट कर लेना है। तो एक किनारा हमने पहले ही हटा दिया था, दूसरा किनारा किनारा भी हमने कट कर लिया है। अब उसके बाद से हम इसे बेल लेंगे। आप इसके अंदर चाहे तो कुछ भर कर भी बना सकते हैं या फिर आप ऐसे भी इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। ये आपके स्वादानुसार है और आपके पसंद के मुताबिक है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसको कलरफुल देखकर बच्चे बहुत मन से खाएंगे। अक्सर करके जब भी हमको बच्चों को कोई भी हेल्दी रेसिपी खिलानी होती है तो बहुत ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ती है, लेकिन ऐसी रेसिपीज़ देख देख कर बच्चे तो मांग मांग के आपसे खाएंगे। और सबसे अच्छी बात यह होती है कि ये जो रेसिपीज होती है ना, इनको आप अपने अनुसार जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं। बस एक आइडिया होना चाहिए कि इसको बनाना कैसे है। तो देखिए हमने पराठे बेल कर रेडी कर लिए हैं। अब हम इसको डाल देंगे तवे पर। तवा हमारा पहले से गर्म था। उसके बाद से डालते ही हम इसको पलट देंगे, क्योंकि अगर हम जब भी देखिए पराठे वगैरह बनाइए ना तो एक साइड से जैसे ही डालिए वैसे इसको पलट दीजिए, नहीं तो ये जल जाता है। उसके बाद से दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा पक जाने के बाद से इसमें ऑयल लगाना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसे ही लगा देंगे कच्चे पर तो ये अच्छे से पकता भी नहीं और फूलता भी नहीं है। तो देखिए हमारा फूल भी रहा है और इसकी लेयर बनती है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी लेयर बनती है। आप सुबह के नाश्ते में से बच्चों को बना खिलाएंगे तो भी बहुत चाव से खाएंगे। आप इसके अंदर पनीर वगैरह भर के बना सकते हैं। तो देख सकते हैं देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अक्सर करके बच्चे ना क्या होता है, हम देखते हैं जब भी बच्चों के खिलौने हम लेकर आते हैं ना तो अक्सर करके आप देखते होंगे वो कलरफुल होता है, क्योंकि बच्चों को कलर बहुत पसंद है। तो आप जब भी बच्चों और मार्केट में अक्सर करके लॉलीपॉप वगैरह जो होता है वो आप देखते हैं बिल्कुल कलरफुल होता है, तो वो कलर क्या होता है बच्चों को नुकसान करता है। लेकिन ये सब कलर क्या होता है, ये बच्चों के हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये नेचुरल कलर है। अब हम इसकी रोटियां भी बना लेंगे। जिनको रोटी खाने का मन है वो रोटी भी बना के इस तरह से खा सकता है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी अच्छी फुली फुली इसकी रोटियां भी बन रही हैं। तो हमने रोटियां भी इसकी बना ली हैं, हमने इसके पराठे बना लिए हैं, रोटियां बना ली हैं, हमने इसी का चावल भी बनाया है। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा हेल्दी मेरी थाली बनकर रेडी हो गई है। आप इसी तरह से सुबह सुबह के नाश्ते में या फिर आप बच्चों के लंच में, लंच बॉक्स जो बनाते हैं, टिफ़िन बॉक्स, उसमें आप बना कर रेडी कर सकते हैं। रात के खाने में आप इसे बना सकती हैं। अगर आप अपना वेट घटाना चाहते हैं तो उसमें भी आप इसे बना सकते हैं। इस टाइम मौसम चेंज हो रहा है तो आप लोग हेल्दी हेल्दी चीज़ें ही खाइए, अनहेल्दी चीज़ें मत खाइए। और ये जो मैंने रोटियां बनाई है इसकी जगह आप इसमें आलू या फिर पनीर वगैरह बनाकर आप भर कर बना सकते हैं।
तो इस तरीके से आप बनाइए तो आप भी खुश रहेंगे और आपके बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे। तो इस तरीके से आप हेल्दी हेल्दी डिशेस अपने बच्चों को बनाकर खिलाइए और ख़ुद भी खाइए और हाँ, अपने परिवार को भी स्वस्थ रखिए और आप भी स्वस्थ रहिए। मिलते हैं आप सभी लोगों से अपने अगले वीडियो में। अगर आप लोगों को मेरी ये बनाई हुई रेसिपी पसंद आई है तो आप लोग प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा।
और अगर मेरे चैनल पर नए।
नए हैं तो आप लोग प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।